नमस्कार दुल्शको कैनेन न्यूस चैनल में आपका स्वागत है खेतिया शेत्र सही जिले भर में बारिश की लंबी खेच के बाद किसानों का मनुपल तूटने लगा है ग्रामिन शेत्रों में फसले पानी के लिए तरस रही है लंबे अंतराल के बाद भी शेत्र में बारिश नहीं हुई है कुछ स्थानों पर किसान पुराने टोने टोटके भी आजमाने लगे है इसी कड़ी में खेतिया नगर के छोटे बड़े व्यरसाईयों ने नगर बंद कर इंद्रदेव से वर्षा का वाहन किया कुछ किसान और नगर वासी अपने अपने खेत पर जाकर परिवार के साथ भोजन किया एवं परिवार के साथ पूजा अरजना कर अच्छी बारिश की कामना की नगर के पटेल एवं वरिष्ट सरवेश वर पटेल ने नगर बंद को सफल पताते हुए किसानों को मिलने वाली विजली के समय में कमी करने पर भी अपने विचार रखे वो बस दिद्वेपारियों ने बताया कि फसल अब बिना पानी के खराब होने की कगार पर है खेतिया से जितेनर जोशी की रिपोर्ट वर्षा की लंबी खेच के खारण बारिज जो है एक मैने से अभी बंद है हमारे वाल अगस्त के पहले तारिक से अभी तक कोई पानी नहीं गीरा हमारे वाल इसलिए हमने बंका हुआ रखा और बगवान से इंद्र देव से और सारे देवी देवता हर एक के धर्म जो भी जिस धर्म का है सभी अपना अपना बजन पूजन मजजीत मंदीर सभी जाए और पूजा करे बगवान का ध्यान बजन करे इसलिए बंद रखा सरकार तो हमारे तरब कोई ध्यान दे नहीं रही है कि सानों के तरब फसल सुक रही है अमारी इसलिए हमने बंद रखा कि बीड़ली पहले हमको दस गंटे देती थी और मैं अभी उन्होंने सिर्फ 4 गंटे कर दी इसलिए हमारी फसले सूख रही है इसी वज़े से और व्यापारी लोगों ने भी हमको पुरा सहयोग करा हमेशा करते आते हैं जब भी ऐसा मुखा आता है तो इसलिए पुरा गाव एक जूट होकर पुरा गजब बंद रहा क्या कहेंगे उसको अभी सब्सक्राइब करके रखा और अभी साम के साड़े पाच बच गई अभी तक पुरा बंद है